डियर स्टूडेंट्स, आज हम फीमेल frog का रिप्रोडक्टिव सिस्टम स्टडी करने जा रहे हैं। सो फीमेल frog के केस में जो ओवरीज होती है, ओवरीज जो होती है वो अटैच रहती है किडनी के साथ में। Ovaries are attached with kidney और ये अटैच रहती है थिन मेम्ब्रेन लाइक स्ट्रक्चर के साथ, थिन मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर्स के साथ में। इनको बोलते हैं मीजोवेरियम। इन थिन मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं मीजोवेरियम। हम लास्ट में डायग्राम बनाएंगे तो मैं उसमें आपको बताऊंगा कि कहाँ पे होते हैं मीजोवेरियम। तो मीजोवेरियम का काम है ओवरी को किडनी से अटैच करने का। There is no interconnection between ovary and kidney, कि ओवरी और किडनी में यहाँ पे कोई कनेक्शन नहीं होता है। No interconnection between kidney and ovary. जैसा कि मेल के केस में था, वहाँ पे दोनों मिलके काम करते थे किडनी और ओवरी, बट यहाँ पे ऐसा नहीं है। तो आप कहीं ना कहीं ये बोल सकते हैं कि बोथ सिस्टम वर्क सेपरेटली, कि दोनों के दोनों जो सिस्टम है यानी कि किडनी एंड ओवरी का जो सिस्टम है, दोनों ही सिस्टम सेपरेटली काम करते हैं, अलग-अलग अपना काम करते हैं। ये सिर्फ अटैच हैं बट काम सेपरेटली करते हैं। अगर बात की जाए कि एक फीमेल frog एक दिन में कितने एग्स दे सकती है, कितने अंडे दे सकती है, तो मैच्योर जो फीमेल frog है वो एक दिन में ढाई हज़ार से लेकर के तीन हज़ार तक अंडे दे सकती है एक बारी में। तो ये आपको ध्यान रखना, वेरी वेरी I am P बच्चों। ड्यूरिंग कोपुलेशन यानी कि सेक्स प्रोसेस के दौरान जो मे, मेल और फीमेल frog हैं दोनों ही अपने एग और स्पर्म को एक साथ सिक्रेट करते हैं, एक साथ रिलीज करते हैं। They release their eggs and sperm simultaneously, मतलब एक ही टाइम पे रिलीज करते हैं। और कहाँ पे रिलीज करते हैं? वाटर के अंदर रिलीज करते हैं। तो वाटर वहाँ पे एक मीडियम का काम करता है, वाटर एक मीडियम का काम करता है उनके गैमेट्स को फ्यूज़ करवाने के लिए। और जब गैमेट्स फ्यूज़ हो जाते हैं तो फर्टिलाइजेशन हो जाता है। क्योंकि ये फर्टिलाइजेशन बॉडी से बाहर हुआ, इसलिए इस फर्टिलाइजेशन को हम बोलते हैं एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। वाटर के अंदर हो रहा है, बॉडी से बाहर हो रहा है, so this is external fertilization. जो frog है इनडायरेक्ट डेवलपमेंट शो करते हैं। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट का मतलब होता है कि जब वो बेबी frog है, जब वो एडल्ट frog के अंदर मच्योर होता है तो वो लार्वा स्टेज शो करता है, उनके अंदर बीच में लार्वल स्टेज प्रेजेंट होती है। जैसे जब भी लार्वल स्टेज प्रेजेंट होगी तो इस सिचुएशन को या इस विकास को हम बोलते हैं इनडायरेक्ट डेवलपमेंट।
तो चलिए मैं एक थोड़ा सा प्रोसेस आपको बना के दिखाता हूँ कि, कि कैसे होता है। सबसे पहले जब फर्टिलाइजेशन होगा एग का, तो फर्टिलाइज्ड एग को हम जाइगोट भी बोल सकते हैं। तो इस फर्टिलाइज्ड एग से जब ये एग रप्चर होगा, जब ये एग हैच डाउन होगा, मतलब एग से जब बेबी बाहर निकलेगा, तो सबसे पहले एक्चुअल में लार्वा बाहर निकलता है। लार्वा एक तरह की इंटरमीडिएट स्टेज होती है और लार्वा को आप टेडपोल भी बोल सकते हैं, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। अब देखिए इस लार्वा की क्या खास बात होती है कि जो ये लार्वा है इसके अंदर टेल प्रेजेंट होती है। ये आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों की frog के लार्वा के अंदर टेल प्रेजेंट होती है और frog का जो लार्वा होता है वो रेस्पिरेशन करता है गिल्स के ज़रिए, ये भी मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। बात करें अगर नाइट्रोजनस वेस्ट की, तो ये अमोनिया की फॉर्म में नाइट्रोजनस वेस्ट को सिक्रेट करता है। जो लार्वा है अमोनिया की फॉर्म में नाइट्रोजनस वेस्ट सिक्रेट करता है, इसीलिए इसको अमोनोटेलिक बोल सकते हैं। अब आगे देखिए, जब लार्वा डेवलपमेंट करेगा, जब आगे विकास करेगा, तो it will undergo metamorphosis. Metamorphosis का मतलब होता है बच्चों कि इसकी बॉडी के अंदर काफ़ी सारे चेंजेस आएंगे जब तक ये अडल्ट frog बनेगा। सो लार्वा से अडल्ट frog, लार्वा से अडल्ट frog बनने तक के सफ़र में इसकी बॉडी में बहुत सारे मेजर चेंजेस आते हैं, इन जिसको हम बोलते हैं मेटामॉर्फोसिस। तो देखिए क्या क्या चेंजेस आते हैं। एक तो इसके अंदर जो टेल थी वो रीएब्जॉर्ब हो जाती है, वापस इसके बॉडी के अंदर एब्जॉर्ब हो जाती है, यानी कि अडल्ट frog के अंदर आपको टेल देखने को नहीं मिलेगी। दूसरी बात, जो अडल्ट frog है वो रेस्पिरेशन, अब, अब वो रेस्पिरेशन करेगा स्किन से एंड लंग्स से, जबकि लार्वा करता था रेस्पिरेशन गिल्स का यूज़ करके। नाइट्रोजनस वेस्ट की अगर बात करें तो अडल्ट frog अपना नाइट्रोजनस वेस्ट सिक्रेट करता है यूरिया की फॉर्म में, इसीलिए अडल्ट frog को आप यूरियोटेलिक बोल सकते हैं। तो ये एक थोड़ा सा प्रोसेस आपको ध्यान में रखना है। अब चलिए बच्चों, हम इस सारे के सारे प्रोसेस का एक अच्छा सा डायग्राम बना लेते हैं फटाफट। तो सबसे पहले मैं बनाता हूँ kidney. A pair of kidney is present in case of female frog. Male के केस में भी ये पेयर प्रेजेंट था किडनी का, तो ये मैंने बना दी दो किडनीज। किडनी के ऊपर की तरफ प्रेजेंट होती है ओवरीज, यहाँ पे these are ovaries जिसके अंदर एग बनना है, तो ये हमने ओवरी बना दी रेड कलर से।
और जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो ओवरी होती है वो किडनी से अटैच होती है थिन मेम्ब्रेन से। ये थिन मेम्ब्रेन बना दी और इस थिन मेम्ब्रेन को बोलते हैं बच्चों मीजोवेरियम। मीजोवेरियम से ये अटैच है ओवरी किडनी के साथ में। सिर्फ अटैच है बट फंक्शन ये दोनों सेपरेट सेपरेट करते हैं। इनके ऊपर किडनी के दोनों किडनीज के ऊपर कुछ फैट बॉडीज़ प्रेजेंट है जिनके बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि फैट बॉडी जो होती है वो रिजर्व एनर्जी की फॉर्म है और इस ये एनर्जी है डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशंस में काम आती है, लाइक मेटिंग के टाइम पे, मेटामॉर्फोसिस के टाइम पे, या जब frog हिबरनेशन में या विंटर स्लीप में जाता है तब ये फैट बॉडीज़ की जो एनर्जी है वो काम आती है। अब किडनी से, दोनों के दोनों किडनी से दो ट्यूब एक्सटेंड हो रही है, पतली पतली ट्यूब्स। इन ट्यूब्स को हम बोलते हैं यूरेटर्स। सो किडनी से जो यूरिन आएगा वो इन यूरेटर्स के ज़रिए नीचे की तरफ आएगा। These are ureters. Ovary के पास हम एक स्ट्रक्चर बनाने जा रहे हैं, एक फनल शेप्ड स्ट्रक्चर है। This is oviduct, जो आगे एक ट्यूब के फॉर्म में लीड कर रही है, जिसके अंदर से एग नीचे की तरफ आएगा क्लोका में। तो ये हमने बना दी ओविडक्ट। दूसरी तरफ भी एक ओविडक्ट बना देते हैं जो एग को कलेक्ट करेगी ओवरी से। तो ये होगी second oviduct. So pair of oviduct is also present. यहाँ पे बच्चों प्रेजेंट है एक bilobed urinary bladder. This is urinary bladder. और यूरिनरी ब्लैडर का काम आप सबको पता है कि ये यूरिन को कलेक्ट करेगा, जो यूरेटर से यूरिन आ रहा है उसको यहाँ पे कलेक्ट करेगा। तो ये यूरिन कलेक्ट हो गया यूरिनरी ब्लैडर में। यहाँ पे हम दिखाने जा रहे हैं जो रेक्टम वगैरह का स्ट्रक्चर है वो सब। तो ये सारी ट्यूब आकर के ओपन हो रही है इस स्ट्रक्चर के अंदर। अब ये जो स्टार्टिंग का ऊपर वाला स्ट्रक्चर है इसको रेक्टम बोलते हैं और इस कॉमन ओपनिंग को बोलते हैं क्लोका। ये मैं लास्ट लेक्चर में भी आपको बता चुका हूँ कि क्लोका एक कॉमन ओपनिंग होती है थ्री डिफरेंट सिस्टम्स के लिए। तो ऊपर देखिए बच्चों, जो ओवरी है, ओवरी एग रिलीज करेगी और उस एग को डाल देगी ओविडक्ट के अंदर। ओविडक्ट से होता हुआ एग आएगा क्लोका के अंदर और क्लोका से बॉडी से बाहर निकल जाता है। सो इन दिस वे ये सारा का सारा फंक्शन परफॉर्म होता है।